नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना जिले का sandeshkhali गांव बीते कई हफ्तों से राजनीतिक हंगामे की वजह बना हुआ है। टीएमसी के स्थानीय नेता shahjahansheikh पर लगे महिलाओं के यौन उत्पीड़न के आरोपों को लेकर के विरोध प्रदर्शन का गवाह ये गांव बना हुआ है। आप भी बीते कई दिनों से sandeshkhali में महिलाओं के प्रदर्शन और दुष्कर्म के खिलाफ उनके हल्ला बोल से जुड़ी अलग अलग मीडिया रिपोर्ट्स लगातार टीवी न्यूज चैनल, अखबारों और डिजिटल मीडिया में भी देख रहे होंगे। sandeshkhali की कहानी वाकई में रूह कपा देने वाली है और यही वजह है कि यह मामला CM mamtabanerjee के गले की फांस भी बन चुका है। सुंदर महिलाओं को चुनकर उनका यौन शोषण करना और उनकी जमीन हड़पने का यह केस सामने आने के बाद ममता सरकार पर लगातार गंभीर सवाल उठ रहे हैं। इस बीच National Commission for Scheduled Caste यानी एनसीएससी की टीम sandeshkhali पहुंची और वहां की स्थिति को लेकर के उन्होंने राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट भी सौंपी है। अब mamtabanerjee के लिए चिंता की बात यह है कि एनसीएससी ने अपनी इस रिपोर्ट में अनुच्छेद 338 के तहत पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग कर दी है। तो क्या अनुच्छेद 338 के तहत mamtabanerjee की कुर्सी जा सकती है? यह हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले यह जान लेते हैं कि आखिर sandeshkhali का यह पूरा केस है क्या। बीते महीने आपको याद होगा, जनवरी में ईडी ने राशन घोटाला मामले में टीएमसी नेता shahjahansheikh के ठिकानों पर छापेमारी की थी। इसकी जानकारी हमने भी आपको NewsroomPost पर दी थी। इस दौरान ईडी की टीम पर भी हमला हुआ था और तभी से shahjahansheikh फरार है। इसके बाद sandeshkhali की महिलाओं ने shahjahansheikh और उसके साथियों पर यौन उत्पीड़न, हिंसा और जमीन हड़पने जैसे बेहद गंभीर आरोप लगाए। महिलाओं का कहना था कि shahjahansheikh के लोग गांव में घर घर जाकर सर्वे करते थे। घर में कोई सुंदर महिला या लड़की उन्हें नजर आती थी तो वो उसे पार्टी ऑफिस ले जाकर कई रातों तक अपने पास रखते थे। आरोप यह भी लगे कि टीएमसी के पार्टी ऑफिस में महिलाओं और लड़कियों का रेप किया जाता है। इसके बाद बीजेपी इस मामले में ममता सरकार पर हमलावर हो गई और उनके इस्तीफे की मांग की जाने लगी। लेकिन अब एनसीएससी की सिफारिश के बाद सवाल यह भी उठने लगे हैं कि क्या ममता दीदी की कुर्सी अनुच्छेद 338 के तहत जा सकती है? असल में संविधान का अनुच्छेद 338 यह कहता है कि एनसीएससी को देश में एससी समुदाय की संवैधानिक सुरक्षा के उपायों के कामकाज की एक रिपोर्ट तैयार करके हर साल राष्ट्रपति को सौंपनी है।
एनसीएससी के चीफ अरुण हल्दर के मुताबिक अगर राज्य सरकार किसी भी वर्ग के अधिकारों की रक्षा करने में फेल हो जाती है, नाकाम हो जाती है, तो फिर ऐसे में उस राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। पश्चिम बंगाल दूसरा सबसे ज्यादा एससी आबादी वाला राज्य है, जहां अनुसूचित जनजाति के लोग रहते हैं। ऐसे में mamtabanerjee की कुर्सी पर तलवार तो जरूर लटक रही है, यह कहना गलत नहीं होगा। तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। क्या पश्चिम बंगाल की CM mamtabanerjee की कुर्सी अनुच्छेद 338 के तहत अब जाने वाली है? आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।